नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. UP के सीएम योगी आदित्यनाथ ने चुनाव से पहले कैबिनेट का विस्तार किया है। UP में करीब चार महीने बाद विधानसभा का चुनाव होने वाला है, जिसे ध्यान में रखते हुए ये निर्णय लिया गया है। कैबिनेट विस्तार में सात मंत्रियों ने शपथ लिया है, जिसमें कांग्रेस से भाजपा में शामिल हुए जितिन प्रसाद को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है, जबकि पलटू राम, संजीव कुमार, संगीता बिंद, दिनेश खटिक, धर्मवीर प्रजापति और छत्रपाल गंगवार राज्यमंत्री बने हैं। इन सभी को राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने शपथ दिलाई है। शपथ दिलाते समय राजभवन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य और डॉक्टर दिनेश शर्मा सहित भाजपा के कई पदाधिकारी और मंत्री शामिल थे। UP में बनाए गए सात नए मंत्रियों में चार ओबीसी हैं, दो दलित और एक ब्राह्मण समाज से है। प्रधानमंत्री Modi के कैबिनेट में UP का मजबूत प्रतिनिधित्व है। यह पहली बार है जब केंद्रीय कैबिनेट में UP से रिकॉर्ड पंद्रह मंत्री बनाए गए हैं। जितिन प्रसाद इससे पहले भारत सरकार के अनेकों विभाग के मंत्री रह चुके हैं, जैसे सड़क परिवहन एवं राज्य मंत्रालय 2011 में 2012 में पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री बने थे। इन्होंने 9 जून 2021 को कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया। एमएलए पलटू राम बलरामपुर सदर से BJP के विधायक हैं। संगीता बिंद गाजीपुर सदर से भाजपा की विधायक हैं। छत्रपाल गंगवार बरेली के बहेड़ी से विधायक हैं। संजय कुमार गौंड 2017 में ओबरा सीट से विधायक बने थे। दिनेश खटिक को भी राज्य मंत्री बनाया गया है। वह मेरठ के हस्तिनापुर से विधायक हैं। UP विधान परिषद के सदस्य धर्मवीर प्रजापति को भी राज्य मंत्री बनाया गया है। उन्होंने राज्य भवन में मंत्री पद की शपथ ली। ये BJP में अहम पद संभाल चुके हैं और आगरा के रहने वाले हैं। अगर अब तक utter prdesh के कैबिनेट सरकार की बात की जाए, मंत्रियों की बात की जाए, तो योगी आदित्यनाथ जो मुख्यमंत्री हैं उनके पास सबसे ज़्यादा मंत्रालय है, जिसमें गृह आवास और शहरी नियोजन, राजस्व, खाद्य एवं रसद, खाद्य सुरक्षा, औषधि प्रशासन, अर्थ एवं सांख्य, इस प्रकार के कई मंत्रालय योगी आदित्यनाथ के अंडर में आते हैं। फिर इसके बाद श्री केशव प्रसाद मौर्य जो उप मुख्यमंत्री हैं, वो लोक निर्माण, खाद्य प्रसंस्करण, मनोरंजन कर, सार्वजनिक उद्यम इनके हाथों में है। फिर दूसरे उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा की बात करें तो इनके पास माध्यमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी है। इसमें और भी मंत्री हैं, जैसे सूर्य प्रताप शाही जो कृषि, कृषि शिक्षा और कृषि अनुसंधान इनके पास है। वित्त, संसदीय कार्य और चिकित्सा शिक्षा सुरेश कुमार खन्ना के पास है। सतीश महाना औद्योगिकी विकास, जय प्रताप सिंह चिकित्सा एवं स्वास्थ्य, परिवार कल्याण, मातृ एवं शिशु कल्याण।
सुरेश राणा के पास गन्ना विकास और चीनी मिलें हैं। डॉक्टर महेंद्र सिंह जल शक्ति और बाढ़ नियंत्रण के मंत्री हैं। इसी प्रकार पहले तेईस मंत्री थे। अगर बात करें केंद्र सरकार में उत्तर प्रदेश से आने वाले मंत्रियों के बारे में तो अनुप्रिया पटेल को सौंपा गया है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। B L Verma, S P Baghel को राज्य मंत्री का दर्जा मिला है। कौशल किशोर को मिली है हाउसिंग और अर्बन मिनिस्ट्री। अजय मिश्रा को गृह मंत्रालय के राज्य मंत्री के रूप में दर्जा मिला है। पंकज चौधरी को वित्त मंत्रालय में राज्य मंत्री बनाया गया है। पीएम खुद हैं वाराणसी लोकसभा सीट के सांसद। इस प्रकार कई मंत्री जो उत्तर प्रदेश से आते हैं वो कैबिनेट मंत्री केंद्र सरकार में मंत्री पद पर हैं। तो ये थी उत्तर प्रदेश के मंत्रिमंडल के विस्तार के बारे में जानकारी। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.